Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं brahmastra की डे वन प्रिडिक्शन की, मतलब कि इसकी ऑफिशियल अभी कलेक्शंस नहीं आए हैं, वो कल आएंगे, पर हम अभी प्रिडिक्शन कर रहे हैं, वो कुछ कैलकुलेशंस की हैं उसके आधार पर ही मैं कर रहा हूं, क्योंकि जो प्रिडिक्शन होती है ऑलमोस्ट ऑफिशियल के आसपास ही होती है। और बात करेंगे साथ साथ ऑक्यूपेंसी की। मैं बात करूं अगर मॉर्निंग शोज की ऑक्यूपेंसी की, तो मॉर्निंग शोज की ऑक्यूपेंसी थी 37%, विच इज़ वेरी गुड, क्योंकि बहुत सी जगह पर सुबह 8 बजे से शोज स्टार्ट हो गए थे। आफ्टरनून की ऑक्यूपेंसी थी 35%, 2% का डिप आया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इवनिंग की ऑक्यूपेंसी दोबारा से बढ़ी, उसकी आई 48%, बहुत अच्छी बात है। और सबसे अच्छी बात यह है तेलुगु स्टेट्स यानी कि आंध्रा एंड तेलंगाना में ऑक्यूपेंसी मॉर्निंग की इवनिंग टिल इवनिंग तक एवरेज ऑक्यूपेंसी चली है 70%। भाई साहब बहुत बड़ी चीज है ये। और आपको एक और बात बता दूं, ओवरसीज में इसकी स्क्रीन्स को और बढ़ा दिया गया है, तो वहां से भी अच्छी कलेक्शंस आने की उम्मीद है। अब हम आते हैं सीधा मुद्दे पर। देखो, मैं बात करूंगा नेट की और उसके बाद बताऊंगा वो ग्रॉस कितना हो सकता है। इसकी जो नेट कलेक्शन आ रही है सिर्फ इंडिया से, सिर्फ इंडिया की मैं बात कर रहा हूं, 34 करोड़ टू 35, जो कि बहुत शानदार है। ये आंकड़े सुनने के लिए हमारे कान तरस गए थे। अब देखो यार, इसके पास जो है ना ओवरसीज में 3000 प्लस स्क्रीन्स हैं, मतलब लगभग ना 3500 से 3800 स्क्रीन्स हैं। तो वहां से कैसे भी करके, कैसे भी करके ये फिल्म आराम से 12 से 13 करोड़ रुपए लेकर आ रही है। इतना तो कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में ऑलरेडी पेड जो इसके शोज चले थे वो 2 करोड़ के हो चुके थे। तो भाई अगर वहां से 13 करोड़ रुपए लेके आती है और यहां से 34 करोड़ लेकर आती है तो कितने हो गए, 47। और अगर मैं ये नेट है, नेट अगर मैं इसको ग्रॉस में कन्वर्ट करूं ना तो कम से कम ये भाई साहब 65 करोड़ रुपए जाता है। तो भाई ये बहुत शानदार है। पर यार इसके रिव्यूज जो है ना मिक्स आए हैं, मेरे को समझ नहीं आता। लोग कहते हैं कि बॉलीवुड कुछ नया नहीं करता, नया नहीं करता। अब कुछ नया क्या, सब कुछ ही नया है इस फिल्म में, फिर भी सपोर्ट नहीं मिल रहा। अगर ऐसे ही सपोर्ट मिला तो भाई ये फिल्म आराम से 3 दिन में 140 करोड़ रुपए लेकर आएगी, जो कि बहुत शानदार है। इस वीडियो में इतना ही। अगर कुछ अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.